सोमनाथ में कृष्णा ने फाइनली धरती को छोड़ा, जहाँ पे उसे एरो लगा और फिर वो अकेले ही जंगल में मर गए।
जी।
जब उनकी बॉडी को बर्न किया गया तो उनका हार्ट बर्न नहीं हुआ, क्योंकि वो विष्णु थे। और उनका हार्ट जो है वो पानी में समुंदर से जाके पुरी में, जगन्नाथपुरी में मिला। आज की डेट में भी जगन्नाथपुरी में जब वो नीम की लकड़ी के स्टैचूज बने हैं, वो कृष्णा, सुभद्रा, बलराम, ये तीन स्टैचूज हैं, नीम के बने हुए हैं, नीम की लकड़ी के होते हैं। और हर कुछ सात साल, दस साल, बारह साल में वो स्टैचूज को लकड़ी के चेंज करते हैं। ब्लाइंड फोल्डेड लोग रहते हैं और उसमें लोग बताते हैं कि जो जाते हैं उसको जो बनाने के लिए उनको कुछ एक पावरफुल चीज़ मिलती है जिसको ट्रांसफ़र करते हैं दूसरे स्टैचू में, वो कृष्णा का हार्ट है। अब आप Raavan का टेरिटरी देखो तो it was Dandakaranya Panchavati was the edge of Raavan territory,
जो आज के ज़माने में कहाँ है?
Nashik,
ओ
not Sri Lanka.
Okay.
Raavan की पूरी टेरिटरी श्रीलंका से लेके यहाँ पंचवटी के एज तक थी, जहाँ पे शूर्पणखा आई मिलने। बट जो मेन एरिया है और अमेजिंग चीज़ हमने देखी, एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन Raavan की सेना जो है वो पाँच मिनट में क्रॉस कर जाती थी और ज़मीन के अंदर होल्स बने हुए, टनल्स बने हुए, और हम एक या दो, दो टनल के हम अंदर गए जहाँ पे पाँच सात दस फीट आप नीचे जाते हो और वहाँ से पूरा आपका रास्ता बना हुआ है और वो दूसरे माउंटेन को कनेक्ट करता है।
हैप्पी दिवाली दोस्तों, आप सभी को दिवाली की बहुत सारी शुभकामनाएँ। Happy Diwali to you all. ये है हमारा दिवाली स्पेशल। ऑफ कोर्स हमें रामायण थीम स्पेशल बनाना था, वो हमने बनाया Vikrant Pande सर के साथ, जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ डेडिकेट की है इस सब्जेक्ट के रिसर्च में। कहा जाता है कि जिस मार्ग पर Ram जी, Sita मैया, लक्ष्मण जी पधारे, उसी मार्ग पर Vikrant Pande सर ने बहुत ज़्यादा ट्रैवल किया है, यहाँ तक श्रीलंका को भी बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर किया है। और ये एक बहुत स्पेशल रामायण थीम पॉडकास्ट होगा जहाँ ट्रैवल सेंट्रिक लर्निंग्स भी आपको सीखने को मिलेगी। टीआरएस हिंदी का एक भयानक एपिसोड, एक दिवाली स्पेशल एपिसोड आपकी ओर आ रहा है विक्रांत सर के साथ। एंजॉय। Vikrant Pande sir, TRS Hindi में आपका स्वागत है। वैसे हमने काफ़ी सारे रामायण थीम्ड एपिसोड्स किए हैं, पर इस एपिसोड के लिए मैं कुछ ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। आपने एक बहुत ही स्पेशल बुक लिखी है, आ, उस बुक के बारे में थोड़ा सा बताइए सर ऑडियंस को, आ, फिर लोगों को पता चलेगा कि मैं क्यों इतना ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस एपिसोड के लिए।
जी। अभी तो वो किताब इंग्लिश में आई है, पर हिंदी में भी उसका अनुवाद हो रहा है और शायद बहुत जल्दी आ जाएगी। तो इंग्लिश में उसका टाइटल है in the footsteps of Ram, Travels with Ramayan.
हम्म।
And बड़ा ही आ, उसको हम कहेंगे, मैंने उसका नाम दिया है, मैं और मेरे को ऑथर ने, नीलेश ने, कि it's a mytho travelogue.
हम्म।
Mythology मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, वैसे तो इतिहास है वो, पर कॉमन फ्रेम में बहुत लोग उसको माइथोलॉजी भी कहते हैं, महाभारत और रामायण को, जो गलत है एक्चुअली, बिकॉज इट इज़ इतिहास। मैं तो बिलीव करता हूँ कि वो इतिहास ही है। और वो हमने कंबाइन किया है कि ट्रैवल के साथ साथ रामायण की कहानियाँ जो आम आदमी को शायद ना पता हो, या अननोन कहानियाँ या कहानियों के बारे में कुछ गलत फहमी हो, तो हमने अयोध्या से लेके श्रीलंका तक का पूरा ट्रैवल किया, जिस पथ पे Ram गए, Ram Sita और लक्ष्मण, और उस जर्नी को फॉलो करते हुए जो कहानियाँ उभर के आईं और हमारे अनुभव, ये दोनों का मिश्रण जो है वो किताब है वो, in the footsteps of Ram.
हम्म। सबसे जो स्पेशल अनुभव था उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, जो आपके दिल में एकदम बैठ गया।
अनुभव तो बहुत हैं, कुछ चौंकाने वाले थे, कुछ चौंकाने वाले इस तरह से थे कि लोगों का जो फेथ, वो विश्वास नहीं हुआ कि इतना स्ट्रॉन्ग पाँच हज़ार सात हज़ार साल से ये फेथ इतना स्ट्रॉन्ग इंडिया में भक्ति जो है, मतलब हमने एक, मैं आई I am Bangalore का ग्रेजुएट हूँ और हम्पी में किष्किंधा में मुझे एक प्रीस्ट मिले, जो पता चला कि वो एक्चुअली आई I am के ग्रेजुएट हैं, एम बी ए हैं वो। उन्होंने अपना जॉब छोड़ के उनका जो पुश्तैनी मंदिर था, अब वहाँ पे वो पंडित बन के रहते हैं वो Hanuman टेम्पल में। और एक जो उसके बेंगलोर में जो उसका गराज था, वो साइज़ का उसका किष्किंधा में घर है।
हम्म।
और कहता है कि मुझे बड़ा, आई एम वेरी हैप्पी क्योंकि मैं Hanuman की सेवा कर रहा हूँ। और तो इस तरह के अनुभव जब मिलते हैं तब आपको बड़ा आश्चर्य के साथ एक हम्बलिंग फीलिंग आता है कि मतलब लोग इस तरह भी कर सकते हैं।
हम्म।
बहुत बार अपनी ज़िंदगी में लगे हुए हैं पैसे जुटाने में। चित्रकूट में कितने सारे मंदिर में हम गए जहाँ 25-25, 40 सालों से 24/7, 365 डेज मानस का पाठ, रामचरित मानस को मानस कहते हैं, उसका पाठ हो रहा है रिले में। किसी ने 3 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे कंटिन्यूसली चल रहा है वो। बड़ा वो सुनने के बाद, देखने के बाद, अनुभव करने के बाद ऐसा लगता है कि हम ये बड़ी-बड़ी शहरों में, हम भागदौड़ में, हमें पता ही नहीं कि रियल इंडिया में क्या हो रहा है।
<laughs> पता है जब आप रामायण के बारे में बात कर रहे हो आपकी आंखों में प्यार दिखता है रामायण के लिए। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि उस प्यार की शुरुआत कैसे हुई और क्यों हुई? और उसके पहले मैं खुद का एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा। बचपन में मैंने रामानंद सागर की रामायण देखने से पहले जापानीज एनिमेटेड रामायण देखी थी, जो मेरे पूरे जनरेशन के लिए एक बहुत ही आइकॉनिक फ़िल्म है।
हम्म। राइट एनिमेटेड हाँ बड़ा। करेक्ट
और अब भी जब मैं Hanuman जी के बारे में सोचता हूँ, मुझे सिर्फ़ दो इमेजेस दिखते हैं। पहला जो मेरे पास खुद का Hanuman चालीसा है उसका इमेज, और दूसरा वो वाले रामायण, वो हाँ, जननी में वो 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 वाला।
एनिमेटेड चिंकी रामायण।
आ, तो मैं बस ये पूछना चाहूँगा आपसे, ओके दो सवाल हैं।
प्लीज़
पहले ये पूछना चाहूँगा कि आपके रिसर्च के अकॉर्डिंग एक्चुअल जो रामायण का युद्ध हुआ था वो आपके अनुसार कब हुआ, और दूसरा सवाल कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी इस टॉपिक को डेडिकेट क्यों करी है?
पहला सेकंड सवाल का पहले जवाब देता हूँ मैं कि मुझे खुद ये रियलाइज़ हुआ कि हमें रामायण के जो संबंधित जो जगह है उनके बारे में कितना कम पता है। किसी ने पूछा चित्रकूट तो मैंने खुद अपने आप को पूछा कि चित्रकूट कहाँ है?
हम्म कहाँ है वैसे, कहाँ है
मैप में दिखाओ। Is it south of Allahabad? Is it in MP? Is it in Chhattisgarh? Is it in UP? यही लोगों को नहीं पता। वो चित्रकूट बड़ा फनी है क्योंकि वो एमपी और आधा पार्ट यूपी में और आधा पार्ट एमपी में है उसका। It is little south of Allahabad.
चित्रकूट का इम्पोर्टेंस क्या?
Chitrakoot was the starting point जहाँ से Ram, Sita और लक्ष्मण ने अपनी वनवास की कहानी शुरू की। वो इलाहाबाद आए, इलाहाबाद में उन्होंने गंगा क्रॉस की, जो केवट की कहानी है, और क्रॉस करके जब वो चित्रकूट पहुँचे तो वहाँ पे उन्होंने वाल्मीकि से मिले वो, और उन्होंने पूछा कि हम कहाँ रहे, मुझे ऐसी जगह बताओ जहाँ पे मेरे पिताजी का कोई इन्फ्लुएंस ना हो, लोग ये ना कहे कि वनवास इन्होंने किया पर ये तो रॉयल फैमिली के हैं, चौदह साल मसी में रह के चले गए। तो वाल्मीकि तो पता था उनको कि ये तो Ram है, तो उन्होंने Ram को उल्टा सवाल पूछा कि आप बताओ आप कहाँ नहीं हो।
कहा जाता है कि Ram जी को खुद नहीं पता था कि वो विष्णु अवतार थे, नहीं पता था।
Of course he was a human being, he was living the life. Valmiki knows, so he is Ram को पूछ रहे हैं, Ram को नहीं पता, कहते हैं कि आप बताओ कहाँ है।
okay. हम्म।
फिर उन्होंने कहा चित्रकूट पे आप रहिए क्योंकि वो जो पर्वत है वो बड़ा पवित्र पर्वत है। तो ये लोगों को हमको पहली बात हमको पता चली कि चौदह साल में से ग्यारह साल ग्यारह महीने वो चित्रकूट में ही रहे हैं। बाकी के दो साल की पूरी बाकी यात्रा है जिसमें वो वहाँ पे पंचवटी नासिक आए, फिर हम्पी में किष्किंधा में Hanuman को मिले, सुग्रीव को मिले, फिर रामेश्वरम गए, फिर श्रीलंका में वॉर हुई और वापस आए। बारह साल, ग्यारह साल ग्यारह महीने वो चित्रकूट में रह रह रहे थे। तो शायद रामायण वहीं ख़त्म हो जाती, पर जब उनको पता चला कि हमको आगे जाना है दंडकारण्य में, तब वो आगे की कहानी शुरू हुई।
हाँ हाँ। पर क्यों आगे गए वो?
तो वहाँ पे वो उनको रिक्वेस्ट किया गया कि ये जो दंडकारण्य में जो पूरे और राजा दंडक की कहानी है कि हाँ, कि आ, उनको ये श्राप था कि पूरा बैरन हो गया है फॉरेस्ट और जब तक विष्णु के पद नहीं पड़ेंगे तब तक वो ग्रीन नहीं होगा और वहाँ जितने दैत्य हैं, जितने डेमन्स हैं जो सारे तंग कर रहे हैं, वो Ram ही आके उनको नाश करेंगे उनका।
अब सुनाइए कहानी।
तब वो आगे बढ़ते गए, आगे बढ़ते गए और फिर the edge of Dandakaranya Panchavati था, जहाँ नासिक है। तो उन्होंने बताया कि आप यहाँ पे रहिए, ये बहुत सुंदर जगह है, ये नासिक के पास है।
नासिक के पास।
पंचवटी जो नासिक में ही है अभी, जो मॉडर्न नासिक है। एंड नासिक पंचवटी एक टर्निंग पॉइंट हुआ, वरना रामायण जो है, जो आज की डेट में हम रामायण को जानते हैं, वो हुई नहीं होती अगर शूर्पणखा वहाँ नहीं आती, अगर वहाँ पे Sita का अपहरण नहीं होता, और अगर Ram जो है आगे जाके Raavan को खोज के Sita को वापस लाने के लिए नहीं आते। तो शूर्पणखा का एक कैरेक्टर जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है, क्योंकि she is a beautiful Lankan princess. उसको दिखाया जाता है कि वो विच की तरह है, वो वहाँ पे आई और इनको देख के वो she was enamoured, दोनों को देखा उसने, handsome prince, and she fell in love with. उन्होंने कहा कि Ram, और ये इस पे भी एक काफ़ी कंट्रोवर्सी है कि जिस तरह से Ram और लक्ष्मण ने शूर्पणखा को ट्रीट किया, बड़ा उसके साथ खेल रहे थे वो थोड़ा सा। Ram कहता है देखो मैं तो शादीशुदा हूँ, तो आप मेरे भाई से पूछ लो। भाई के पास गए तो उसने कहा कि नहीं मैं तो शादी नहीं कर सकता, मैं तो अपने सिर्फ भाई की सेवा में हूँ, और वो तो मैरिड था उर्मिला से। तो इस तरह से दोनों के साथ वो थोड़ा सा, काफ़ी लोगों ने उसके ऊपर ये भी एक लांछ लांछन नहीं कहूँगा पर एक आक्षेप डाला है वाल्मीकि पे कि आपने इस तरह से भाइयों ने, बट उनका कारण ये था जो बाद में लोग इंटरप्रेट करते हैं कि जब तक वो उसका गुस्सा बाहर नहीं लाते तो शूर्पणखा अपना रियल रीज़न नहीं बताती, and she had come to take revenge, क्योंकि Raavan ने उसके हस्बैंड को मार दिया था,
हम्म। कि शूर्पणखा के हस्बैंड को।
हस्बैंड को।
ओके।
और शूर्पणखा चाहती थी कि यहाँ पे इसका जब ये लक्ष्मण मुझे इंसल्ट करेगा, मैं अपने भाई के पास जाके मैं बोलूँगी कि तुम्हारे बहन को इंसल्ट किया है, तुम आके इन लोगों का रिवेंज लो। And she wanted Raavan to come there, and the chances are that Raavan would have got killed by Ram. But Raavan ने उसको ट्रिक की कि उसने मरीच को भेजा और फिर वो Ram जो है वो डियर के पीछे गए।
हम्म।
यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है जो हमको पता चली पंचवटी में आने के बाद। सबने लक्ष्मण रेखा का नाम सुना होगा, मतलब कहानी।
जी।
और लक्ष्मण रेखा जैसे इंग्लिश में उसको कहते हैं कि it's a metaphor, हमारे हम यूज़ करते हैं कि आप लक्ष्मण रेखा क्रॉस मत करो।
हम्म हम्म।
वाल्मीकि रामायण, तुलसी रामचरितमानस, कंब रामायण, ये तीनों में लक्ष्मण रेखा का वर्णन ही नहीं है।
<laughs> ओके।
ये लक्ष्मण रेखा जो है ये बाद में लोगों ने इसे जोड़ा है।
मसाला डाला।
कारण है उसका, अगर आप देखो कि तुलसीदास जो है वो अकबर के वक्त अराउंड फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में थे, फिफ्टीन हंड्रेड समथिंग।
उस समय की सोशल इकोनॉमिक कंडीशंस आप देखो तो रामायण जो है ये हरदम ओरल ट्रेडिशन है। लोग Ram कथा सुना रहे हैं।
हम्म।
आज भी मोरारी बापू गुजरात में Ram कथा सुनाते हैं। तो कहानी सुनाते वक्त उस समय की सोशल इकोनॉमिक कंडीशन मुगल के वक्त ऐसी थी कि आप कैसे दिखा सकते हो कि एक पति अपनी पत्नी को छोड़ के जंगल में अकेला चला गया, जबकि Sita जो है ये तो शिव धनुष ऐसे उठा लेती है, she is a warrior, उसे किसी की प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है। तो वो कहानी में डाल दिया कि लक्ष्मण ने वो अपने एरो से एक, और हमने रामानंद सागर को देखा है कि जैसे ही कोई उसके ऊपर स्टेप करेगा तो आग आ जाएगी, तो Raavan जो है लक्ष्मण Sita को कहता है कि यार आप अंदर से मुझे दो कि आप बाहर आके दो अतिथि को आप कैसे बुला रहे हो, और वो क्रॉस करके आती है फिर उसको किडनैप कर लेता है। तो पूरी लक्ष्मण रेखा की कहानी जो है ये बाद में जोड़ी गई है और आज की डेट में वो रामायण की कहानी हम मानते हैं।
हम्म।
पर हमने जब रिसर्च किया तो ये तीन रामायण को हम बेस लेके चल रहे थे, तीन चार, एक मराठी में भावार्थ रामायण है, तमिल में कंब रामायण, अ, अ, हिंदी में या अवधि में रामचरितमानस और संस्कृत में वाल्मीकि रामायण।
हम्म।
इनमें इसका कहीं भी वर्णन जिक्र नहीं है, वर्णन भी नहीं है।
हम्म।
तो ये ऐसी बहुत कहानी हमको मिली जिससे हमारे रामायण के बारे में जो खुद जो हमारे अनुभव थे वो भी चेंज हुए।
एक बहुत रॉ सवाल है, बट इस सवाल के बारे में मैं बचपन से सोचते आ रहा हूँ और जब मैं अडल्ट से पूछता था मुझे थप्पड़ भी मिले है ये सवाल पूछने के लिए, पर मैं फिर से ये पॉडकास्ट पर पूछूँगा।
हम्म।
जब हम वानर सेना के बारे में बात करते हैं, जब हम Hanuman जी के बारे में बात करते हैं, आ, Hanuman जी मेरे भी इष्ट देव है, मैं बचपन से Hanuman चालीसा हर दिन बोलते जा आ रहा हूँ। और आ, पर ये जो वार, वानर सेना है, क्या आप ये मानते हो कि असल में आ, बंदरों की सेना थी, या क्या ये कोई होमोसेपियंस के कजिन्स थे, आ, ये कोई दूसरी स्पीशीज थी, या क्या ये लोकल पॉपुलेशन थी उन एरियाज की? जैसे I believe कि वानर सेना की ओरिजिन्स कर्नाटक में है, please correct me if I am wrong.
Correct. Kishkindha is in Karnataka, Hampi, जैसे हम हम्पी लोग जानते हैं world heritage sites, Kishkindha is next to Hampi.
Karnataka आ, ये कंफर्म्ड है?
Absolutely hundred percent.
Okay,
Hanuman का वहाँ पे बर्थ हुआ, वो बर्थ प्लेस भी है, आज भी वहाँ पे जगह है, and Kishkindha is in Karnataka.
आप गए हो वहाँ?
ओ बिल्कुल, we spend a week there.
Okay, पहले उस जगह के बारे में बताइए और फिर आप मेरे सवाल का जवाब दे सकते हो आपके अकॉर्डिंग।
बड़ा दुख होता है कि हम्पी को सब लोग जानते हैं कर्नाटका में वर्ल्ड हेरिटेज साइट कृष्णदेव राय ने बनाया, वो तो तीन चार सौ साल पुरानी बात है, fourteen hundred fifteen hundred. Kishkindha is the origin जहाँ पे Hanuman और सारे जो ये जिसे हम वानर सेना कहते हैं, और मैं उस बात को मानता हूँ कि they are forest dwelling dwelling tribes, जो कि स्पेशल उनके पास उनको स्पेशल उनके पास स्किल्स थी जिनको Ram और लक्ष्मण ने यूज़ किया। They were not monkeys for sure.
एक एक मिनट सर, पहले आपने नासिक की बात करी थी इसी पॉडकास्ट में और कहा कि शूर्पणखा वहाँ Ram जी, लक्ष्मण जी और Sita से मिली।
Correct.
फिर नासिक से आ, Ram भगवान और लक्ष्मण यहाँ तक आ गए, हम्पी तक आ गए, और यहाँ उन्हें सुग्रीव और बलि का वो इंसिडेंट।
वध हुआ, हाँ।
हाँ जी, ओके, अब बताइए।
हाँ, पंचवटी से निकले क्योंकि जटायु को मारा। जटायु ने जाते वक्त बताया कि वो साउथ की दिशा में गए हैं, तो आप वहाँ जाइए। उसके बीच में उनको सुरेवान में शबरी मिली और शबरी ने बताया कि आप जाके बाली से मिलो, वो आपकी मदद करेगा, Hanuman.
शबरी कौन?
तो Shabari was a devotee and उसे विष्णु, वो विष्णु की प्रतीक्षा कर रही थी। तो शबरी उनको मिलती है जो गाइड करती है कि आप किष्किंधा जाओ, एंड वो साउथ में ही आ रहे हैं पंचवटी से नीचे होते हुए टुवर्ड्स किष्किंधा, हम्पी इन कर्नाटका। हम्पी में इनको सुग्रीव, बाली और Hanuman मिलते हैं, जो बताते हैं कि मेरे भाई के साथ ऐसा झगड़ा हुआ था, जहाँ पे बाली और सुग्रीव से मुलाकात होती है। और वहाँ फिर Hanuman को भेजते हैं कि Sita यहाँ से कहाँ गई, Ram, Raavan कहाँ ले गया, और Hanuman खोज में निकलता है और बाद में उसे पता चलता है कि वो समुंदर पार करके जो आइलैंड है श्रीलंका का, Raavan वहाँ पे है। और फिर ये पूरा यहाँ से पूरी सेना जो है रामेश्वरम पहुँचती है और रामेश्वरम से फिर वो कहानी आगे जाती है।
एक आखिरी सवाल है वानर सेना को लेके, Hanuman जी को ऐसे क्यों दिखाया जाता है कि वो आधे आ, देवता थे, आधे वानर थे? आपके अकॉर्डिंग उन्हें ऐसे डिपिक्ट क्यों किया जाता है? क्योंकि जब कोई Hanuman जी के बारे में सोचता है, कोई भी एक आदमी के बारे में नहीं सोचेगा।
बिल्कुल,
जैसे उनके फोटोज दिखाए जाते हैं, मतलब मैं भी जब उनके बारे में सोचता हूँ वही इमेज मुझे दिखता है जो हम सभी को दिख रहा है। इसलिए I don't know, मैं मेरा दिल शायद ये मानता नहीं कि वो सिर्फ एक मानव थे।
Absolutely not.
Okay,
He is a, he is worshipped as a god, but Ramayan में जैसे Ram मानव की जिंदगी जी रहे हैं, उन्हें, उन्हें ये नहीं पता, कृष्ण को पता है, महाभारत में कृष्ण को पता है कि वो विष्णु है, वो अपना रूप भी दिखा देता है एक बार जब उसको चैलेंज किया जाता है।
हम्म, जी जी,
Ram को पता नहीं है कि वो ह्यूमन, वो ह्यूमन फॉर्म में ही है, उसे नहीं पता कि मैं विष्णु हूँ।
Hanuman के दो रूप हैं, भगवान होने के अलावा वो रामायण में Ram के प्योर भक्त है वो, और इसीलिए लोग उनको ज़्यादा, आप देखोगे तो Hanuman को लोग प्यार करते हैं, Ram को लोग पूजा करते हैं, क्योंकि Hanuman बहुत क्लोज है आपके, आप, आपकी तरह वो डिवोटी है।
जी।
जब Ram अयोध्या में लास्ट जो सीन था जिसमें काल आके कहता है कि सर आपका टाइम हो गया, आपका जो धरती पर जो आपका रूप और जिस कारण से आप आए थे वो कंप्लीट हो गया है, अब आप प्लीज़ चलिए, आप तैयार हैं क्या बताइए।
हम्म।
उसे भी पूछना पड़ रहा है विष्णु को। तो Ram कहते हैं तो सरयू नदी में वो चले जाते हैं पानी में, सारे लोग चले जाते हैं, Hanuman नहीं जाते। Hanuman कहते हैं कि मैं अगर जाऊंगा वहाँ पे तो वहाँ Ram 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 कोई Ram का नाम नहीं ले रहा है, मुझे यहीं पे रहना है जहाँ Ram का नाम लेते हैं वो। तो Ram कहते हैं ठीक है आप फिर Hanuman गढ़ी में you are the protector of Ayodhya, that is the highest point in Ayodhya, आप वहाँ बैठो और वहाँ आप अयोध्या का प्रोटेक्शन करो और वहाँ आपको Ram नाम रोज़ सुनाई देगा क्योंकि Ram की लोग पूजा कर रहे हैं यहाँ पे। तो Hanuman doesn't go with Ram, he stays back. तो ही इज़ अ कॉम्बिनेशन की जो एक ह्यूमन की तरह हमारी तरह डिवोटी है, Ram भक्त है, Ram के चरणों में है, एट द सेम टाइम वो खुद भगवान है पर उसे नहीं पता वो। तो ये बहुत यूनिक कॉम्बिनेशन है रामायण में, इसीलिए Hanuman को लोग इतना इतना मानते हैं, इतना प्यार करते हैं, लोग अपना समझते हैं कि हम हमारी तरह ही वो अल्टीमेट डिवोटी है Ram का। Ram तो विष्णु है।
कुछ लोग इस पॉडकास्ट पे आए जिन्होंने ये आइडिया पिच किया कि शायद ये होमोसेपियंस के कोई कज़न हो सकते थे, शायद, पर अगेन इसका कोई प्रूफ नहीं है।
पॉसिबल, पॉसिबल आई एग्री कि कोई वर्जन बड़ा मुश्किल है बताना, बट यस कि इस टाइप के लोग जिनके पास कुछ स्पेशल स्किल्स हैं पर वो जंगलों में ही रहते हैं, इसके लिए इतना लंबा लंबा कूद सकते हैं वो और अलग तरीके से जीते हैं।
हम्म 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 आपने सेपियंस किताब पढ़ी है?
ऑफ कोर्स,
हाँ, तो आई फील कि पहले तो हर लिसनर को सेपियंस किताब पढ़नी चाहिए। आपको मानव जाति के इतिहास के बारे में बहुत ज़्यादा पता चलेगा और आपको ये भी पता चलेगा कि जो असल में इतिहास हुआ है उसमें कितने ज़्यादा मिस्ट्रीज भरी हैं, क्योंकि आर्कियोलॉजी की वजह से हमें इतिहास के बारे में कुछ पता नहीं चलता।
बिल्कुल, आइकॉनिक, यस, बिल्कुल,
जो चीज़ें हमें सिखाई जाती हैं कि भारत का इतिहास 2500 बीसी से स्टार्ट हुआ, वो सच नहीं है,
इंडस वैली सिविलाइजेशन, हाँ हाँ, उसके और दो तीन हज़ार साल पहले से हमारा, हाँ उसके पहले हुआ,
शायद उससे भी पहले, आ, क्योंकि जैसे कि मैंने इस पॉडकास्ट पर भी बहुत कहा है कि तीन हज़ार सालों के बाद प्लास्टिक भी इरोड होने लगता है, प्लास्टिक भी चले जाता है।
बिल्कुल।
तो आ, जो लोग कह रहे हैं कि द्वारका में आ, शहर है समुद्र के, वो शहर मिले हैं, पर मैंने डाइवर्स से भी बात की है जिन्होंने कहा कि अगर आप उन दीवारों पर हाथ भी लगाओगे तो वो दीवार कुचल जाती है आपके हाथों की प्रेशर की वजह से।
बिल्कुल।
तो इतिहास का नेचर ये होता है कि बहुत सारी चीज़ें खो जाती है।
द्वारका से एक कहानी बताता हूँ, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है।
श्योर।
द्वारका से थोड़ा पहले सोमनाथ, जो इंडिया का पहला ज्योतिर्लिंग है, ये एक यूनिक जगह है जहाँ पे ज्योतिर्लिंग शिवा और कृष्णा विष्णु, ये दोनों की बहुत मानता है, क्योंकि सोमनाथ में कृष्णा ने फाइनली धरती को छोड़ा, जहाँ पे उसे एरो लगा और फिर वो अकेले ही जंगल में मर गए।
हम्म। हम्म। जी।
जब उनकी बॉडी को बर्न किया गया तो उनका हार्ट बर्न नहीं हुआ, क्योंकि वो विष्णु थे, और उनका हार्ट जो है वो पानी में समुंदर से जाके पुरी में, जगन्नाथपुरी में मिला। आज की डेट में भी जगन्नाथपुरी में जब वो नीम की लकड़ी के स्टैचूज बने हैं, वो कृष्णा, सुभद्रा, बलराम, ये तीन स्टैचूज हैं, नीम के बने हुए हैं, नीम की लकड़ी के होते हैं। और हर कुछ सात साल, दस साल, बारह साल में वो स्टैचूज़ को लकड़ी के चेंज करते हैं। ब्लाइंड फोल्डेड लोग रहते हैं और उसमें लोग बताते हैं कि जो जाते हैं उसको जो बनाने के लिए, उनको कुछ एक पावरफुल चीज़ मिलती है जिसको ट्रांसफ़र करते हैं दूसरे स्टैचू में, वो कृष्णा का हार्ट है।
ओके।
और पुरी का टेंपल जो इतना पावरफुल है, और ये कहानी जुड़ी हुई है सोमनाथ से, और वो कहानी जुड़ी हुई है महाभारत से।
हम्म।
और आज की डेट में भी जब वो स्टैचूज़ बनते हैं, वो एक ब्लाइंड फोल्डेड अंधेरी रूम में बिना देखे वो जो स्कल्प्टर हैं वो स्टैचू को बनाता है, और उसका इतिहास जुड़ के महाभारत से आ रहा है। और ज्योतिर्लिंग जो है, जो सोमनाथ टेम्पल जो है, वो Raavan ने बनाया था, और Raavan के पहले भी किसी ने बनाया था, मून मून गॉड ने बनाया था। तो ये कहानियाँ इतनी इंडिया में जुड़ी हुई हैं कि आप उसकी टाइमलाइन बताना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अब आप देखिए, Raavan ने शिवा का भक्त था और उसने सोमनाथ का मंदिर बनाया जो इंडिया का सबसे पुराना ज्योतिर्लिंग है।
हम्म। हम्म।
उसका डेट बताना ही मुश्किल है। अब Raavan के वक्त का है तो कम से कम सात हज़ार साल पुराना है।
हम्म। ओके। ऐसे कोई प्राचीन मंदिर है जो अब तक वैसे के वैसे जैसे पहले थे? क्योंकि मैं एक बार हिमाचल प्रदेश गया था, आ, ये धर्मशाला के पास एक मंदिर है, मैं अब नाम भूल गया ऑनेस्टली। हम हमने वहाँ एक व्लॉग भी बनाया है वैसे, और कहा जाता है कि पांडवों ने वो मंदिर को बनाया था।
ओके, बिल्कुल, हाँ हाँ, जहाँ से वो सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं, इस तरह से कुछ बोलते हैं कि वो वहाँ से फिर वो हेवन में चले गए।
आ, हाँ जी, आप अब गए हो? आ, नहीं नहीं, वो वो एक अलग है, वो मेरे ख्याल से उत्तराखंड में है, if I am not मिस्टेकन.
वो अलग है। हाँ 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 हाँ, उत्तराखंड में
ये आ, बस एक उन्होंने एक्चुअली वहाँ जाकर Ram जी का मंदिर बनाया था, तो हम वहाँ गए थे और वहाँ आपको बहुत आ, अलग एनर्जी फील होती है। आ, वो शायद सबसे प्राचीन मंदिर है जहाँ मैं गया हूँ, पर सबसे प्राचीन मंदिर कौन सा है जहाँ आप गए हो?
सबसे प्राचीन मंदिर इंडिया में मेरे हिसाब से सोमनाथ का ज्योतिर्लिंग है, जो सबसे पुराना ज्योतिर्लिंग है। और मेरे हिसाब से वो Raavan के पहले भी मून गॉड ने बनाया था, इसके लिए उसका नाम सोमनाथ है।
ओके।
और वो शायद दस बारह हज़ार साल पुराना होगा।
आप गए हो वहाँ?
हाँ, सोमनाथ में तो हम बहुत बार गए हैं।
कुछ फील होता है, कुछ अलग फील होता है वहाँ?
अनबिलीवेबल।
क्या होता है?
एक तो जैसे बाद में वहाँ पे आपको एक बोर्ड भी मिलेगा कि वो दिखाते हैं कि सोमनाथ से अगर आप एक डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन बनाइए तो सीधे वो साउथ पोल तक जाती है, बीच में कोई भी there is no land in between. वो इस तरह से टेंपल बना हुआ है, पर फॉरगेट दैट, आपको एक क्लियर फीलिंग आता है कि जब वो शाम को वहाँ जब आरती होती है तो वो जिसको कहते हैं कि मेस्मराइज कर देता है आपको, बिल्कुल वो फीलिंग आता है कि इस जगह में कुछ पावर है। और सोमनाथ का एक मैंने जैसे बताया कि वहाँ पे कृष्णा और शिवा, विष्णु एंड शिवा दोनों की बहुत, कृष्णा के लास्ट मोमेंट्स सोमनाथ में हुए और ज्योतिर्लिंग सबसे पुराना है।
हम्म।
तो वो पूरे शहर में एक, एक माहौल बनता है जो बहुत ही अद्भुत है, बहुत अद्भुत है और बहुत ही सुंदर मंदिर है। और उसको वल्लभ भाई, थैंक्स टू कन्हैयालाल मुंशी, जिन्होंने जाके देखा कि ये मंदिर टूटा फूटा पड़ा हुआ है, तो उन्होंने 1947 में उन्होंने फिर अ, सरदार वल्लभ भाई पटेल को बोला कि इस मंदिर को हमें बनाना चाहिए, उसके लिए फंड्स इकट्ठा किए और वो मंदिर पूरा जो है नया तरीके से बनाया है। तो बहुत सुंदर मंदिर है।
श्रीलंका की बात करने से पहले मैं आपको दानवों के बारे में पूछना चाहूँगा।
बिल्कुल।
दानव थे कौन? वो वो क्या श्रीलंका की लोकल पॉपुलेशन थी? क्या उनके एंसेस्टर्स थे? या ये कोई और ही आ, अलग तरह के स्पीशीज थे, अलग तरह के बीइंग्स थे?
अब आप Raavan का टेरिटरी देखो तो it was Dandakaranya Panchavati was the edge of Raavan's territory.
okay. जो आज के ज़माने में कहाँ है?
Nashik,
ओ
not Sri Lanka.
Okay
Raavan की पूरी टेरिटरी श्रीलंका से लेके यहाँ पंचवटी के एज तक थी, जहाँ पे शूर्पणखा आई मिलने।
जी।
तो Raavan was the most powerful king, ruler, Shiv भक्त, उसके पास इतनी पावर है, ही इज लिटरेट, वीणा बजाते हैं, वो दस जो दिखाते हैं वो उतनी मतलब उसकी इंटेलिजेंस है, वो ये नहीं कि दस सिर है उसके लगे हुए। और Raavan, ये अगर आप एक बात छोड़ दो कि ईगो में आके उसने इसका अपहरण कर लिया और मैं छोड़ूंगा नहीं, उसकी मंदोदरी कह रही है कि आप गलत कर रहे हो, आप प्लीज़ छोड़ दो, विभीषण उसका भाई बता रहा है, पर वो कहीं ना कहीं ईगो बीच में आ गया, वरना ही हैज़ कॉन्कर्ड शिवा, शिवा ने उसे बूंद दिया है।
जी।
एक्सट्रीमली लर्नेड, एक्सट्रीमली पावरफुल, और उनकी टेरिटरी यहाँ तक थी। हम एक तरह से कहते हैं, जैसे हम वानरों को हम कहते हैं कि जो वन में रहने वाले, इसके लिए वन नर, कुछ लोग इस तरह से इंटरप्रेट करते हैं, आई एम नॉट श्योर कि वो शायद बाद में जोड़ा होगा, पर फॉरेस्ट ड्वेलिंग। सिमिलरली दानव, दैत्य कुछ ऐसे लोग हैं जो they were very different from जो रेस्ट ऑफ इंडिया, मतलब दंडकारण्य के ऊपर जो पूरा गैंजेटिक बेल्ट है, इंडो गैंजेटिक प्लेन, जहाँ ये अयोध्या, Ram का जो पूरा दशरथ का जो kingdom है, तो ये लोग अपने आप को अलग तरीके से रूल करते हैं और उनके पास बहुत पावर है। उसमें कुछ लोग थे जो ये जो साधु संत हैं इनको नहीं मानते हैं, जो हवन कर रहे हैं उनको जाके नाश कर देते हैं, तो उनको लोगों ने दैत्य बोला, नेगेटिव एलिमेंट्स हो गए वो।
जैसे कि हर तरह के समाज में हर तरह के लोग होते हैं, कुछ विलन्स होते हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो आप कह रहे हो कि दैत्य मतलब तब के आ, आप बेसिकली इंडियन डेक्कन प्लेटो के बारे में बात कर रहे हो ज्योग्राफिकली स्पीकिंग।
Correct, Deccan plateau and beyond up to Sri Lanka.
तो Okay, तो वहाँ जो बुरे लोग थे उन्हें दैत्य कहा जाता है।
कुछ नेगेटिव पावर्स थी उनके पास, या पावर्स थी जो उनको नेगेटिवली यूज़ कर रहे हैं। मैं बुरे नहीं कहूँगा क्योंकि Raavan को अगर आप देखिए तो अदर देन कि इसने अगर ये एक्ट नहीं किया होता तो he was the most powerful and he would have been revered, कि वो इतनी उसकी शिवा के भक्त हैं, इतनी नॉलेज है, सारे वेद और पढ़े हुए, तो स्कॉलर है, पंडित है,
हम्म हम्म
पर Ram के हाथों उनको मरना है, तो ये उनका
हम्म तो आप ये भी कह रहे हो कि Raavan की टेरिटरी और किष्किंधा कांड ओवरलैप कर रहे थे।
यस
मतलब Raavan की पूरी टेरिटरी में कुछ ऐसे हिस्से थे जहां अलग अलग छोटे रूलर्स रूल कर रहे थे और उनमें से एक बलि था।
बिल्कुल बिल्कुल बाली, बाली,
ओके, बाली, बलि, बाली, बलि वो दूसरे वाले हैं, विष्णु पुराण वाले।
यस, वो विष्णु सर है,
ओके, एनीवे, ओके, और बताइए। तो जब हम दानवों के बारे में बात कर रहे हो और जब आप कह रहे हो कि पावरफुल थे, मेरे अनुसार शायद उनके पास कुछ ऐसे साइंसेस थे जो ज़्यादा एडवांस्ड थे, इसलिए उन्हें थोड़ा सा मैजिकल माना जाता था।
बिल्कुल।
ओके
जो कि ह्यूमन बीइंग Ram लक्ष्मण जो अपने आप को ह्यूमन अवतार में आ रहे हैं, उनके पास वो पावर्स नहीं थी।
हम्म
और उन्होंने जैसे फिर उनको बताना पड़ा विभीषण को कि आप जाके संजीवनी की बूटी लेके आओ ताकि ये बच सके।
जी।
तो उनके पास डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पावर थी। और जैसे महाभारत में भी हमने देखा है कि कुछ हद तक, मैं उसे छल नहीं कहूँगा, पर कोई टेक्निक निकालने के बाद ही Ram भी जो है Raavan को मार पाया,
हम्म
वरना Raavan को मारना इम्पॉसिबल है, जिसने शिव को हराया है।
तो बट विष्णु है और विष्णु ने इसको कॉन्कर करना है, तो उसको कोई टेक्निक्स बताने के बाद ही वो कर पाए। Power, power wise, territory wise, in all aspects Raavan and the Daityas बहुत ज़्यादा पावरफुल है वो नॉर्मल ह्यूमन बींग्स के कंपैरिजन में।
हम्म। Sita माँ के अपहरण के बाद आ, जब Ram जी और लक्ष्मण साउथवर्ड्स जाने लगे तो वो तभी से Raavan की टेरिटरी में थे।
बिल्कुल।
ओके पर आ, कोई दानवों ने उन पर अटैक नहीं किया तब?
नहीं, वहाँ पे रामायण में कहीं भी उसका जिक्र नहीं आता है। शायद एक कारण ये भी हो सकता है कि एक तो इनके मेन जो यहाँ के जो Raavan के जो कमांडर्स थे उनको ऑलरेडी Ram और लक्ष्मण ने मार दिया है, मरीच को मार दिया। तो अब पूरी कहानी रामेश्वरम तक इनकी जो है वो सिर्फ मार्चिंग की ही है।
तो लंका में बेसिकली Raavan के किंगडम का कैपिटल था।
कैपिटल है।
ओके ठीक, अब बताइए सर।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। अब पंचवटी में, सो पंचवटी के बाद देयर इज अ, थोड़ा नासिक से थोड़ा सा दूर सर्वतीर्थ ताकेड़ करके जगह है, जहाँ लोग मानते हैं कि जटायु को, जब जटायु ने बचाने की कोशिश की Sita माँ को, तो उसका पंख काट दिया और वो वहाँ गिर गया, पर मरा नहीं था वो। और जटायु का रिलेशन Ram के साथ दशरथ से जुड़ा हुआ है और इसके लिए Ram ने जटायु का श्राद्ध कराया। वो जटायु को अपने पिता की तरह मानते थे। एक उसके और एक कहानी है कि Raavan को बताया गया था कि Sita जो है ये आपके वध का कारण बनेगी। तो Sita जब पैदा हुई तो Raavan ने इसको, बट वो उसको मार नहीं पाए, क्योंकि उन्होंने बोला कि औरत की हत्या अगर मैं करूँगा तो मुझे श्राप आएगा। तो मारने के लिए इनडायरेक्टली उसने एक वुडन बॉक्स में डाल के पानी में डाल दिया
किनको?
Sita को।
Raavan ने Sita को वुडन बॉक्स में डाला ओके जब वो आ, पैदा हुई थी।
और पानी में डाल दिया। पैदा हुई।
ओके
जटायु ने वो बॉक्स को निकाल के ज़मीन पे ले आए और वहाँ पे जनक जो है उन्होंने Sita को अडॉप्ट किया। इसके लिए जानकी कहते हैं उसे, जनक की पुत्री जानकी। वहाँ से जटायु का संबंध दशरथ के साथ जुड़ा हुआ है और जटायु ने दशरथ को भी मदद किया था जब वो लड़ाई लड़ रहे थे। तो जटायु और दशरथ जो है ये बहुत क्लोज है, इसीलिए Ram जटायु को पिता के समान मानते हैं। जटायु ने उनको बताया कि Raavan इन्हें ले गया है, कहाँ ले गया जटायु को नहीं पता था, पर Raavan Sita को, Sita माँ को ले गया है। अब आप दक्षिण की दिशा में जाइए, आपको मिलेगा। तो चलते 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 वो कर्नाटका की बॉर्डर पे आए, जहाँ उनको शबरी का आश्रम है, जहाँ उन्हें शबरी मिली और शबरी उनका वेट कर रही थी। उन्होंने उनको बताया कि आप जाके बाली को मिलो, बाली आपकी मदद करेगा क्योंकि उसके पास पूरी सेना है। और वो वहाँ से चलते हुए किष्किंधा जो हम्पी है वहाँ पहुँचे, वहाँ Hanuman से मुलाकात हुई। Hanuman ने उनको बाली से मिलवाया, बाली ने बताया कि मेरे साथ ऐसे ऐसे हुआ है। फिर Hanuman को भेजा कि यहाँ से Raavan कहाँ ले गया उसे, तो वहाँ उनको Hanuman मिले। उन्होंने Hanuman को बताया कि आप जाके खोजो कि Sita कहाँ लेके गया Raavan. तो Hanuman खोज रहा है, चारों तरफ मिल नहीं रहा है। They reach the shores of Bay of Bengal, somewhere between Orissa and Tamil Nadu.
okay. हाँ जी।
और वहाँ पे उनको संपाति मिलते हैं जो जटायु के एल्डर ब्रदर हैं। बचपन में जटायु और संपाति ने कोशिश की थी कि हम बहुत ऊपर जाके सूरज को टच करें, और उसमें संपाति के पंख जो हैं वो जल गए थे। तो वो एक केव में बैठे हुए थे पर बहुत पावरफुल थे। पर Hanuman को डाउट आया कि कोई सही लग रहा है इनको, मतलब ये दानव नहीं है। उन्होंने जाके उनके बात की तो उन्होंने बताया कि अच्छा आप Raavan को खोजो, Raavan जो है समुद्र पार करके वो आइलैंड जो है श्रीलंका वहाँ पे ले गए। तो ये वापस आए और उन्होंने आके Ram को बताया कि हमें मिल गई Sita, वहाँ कहाँ है, अब हम आगे बढ़ सकते हैं।
लंका के बारे में बात करते हैं। आप लंका गए हो, श्रीलंका गए हो?
बिल्कुल, हम तो वहाँ दो हफ्ते वहाँ रहे और Ram और रामायण और Raavan से जुड़ी हुई जो कहानियाँ हैं, जो जगहें हैं, अशोक वाटिका है जहाँ पे उनकी लड़ाई हुई, जहाँ पे Hanuman पहले लैंड किया अशोक वाटिका में, वहाँ पे उनके फुटप्रिंट भी देखने मिलते हैं। खैर वो अब मतलब कितना बिलीव करो आप उसके ऊपर है, पर स्टोन में फुटप्रिंट बना हुआ है और बड़ा क्लियर दिखता है कि जो Raavan की जो टेरिटरी है वो लोग कहते हैं कि Sri Lanka was five times bigger than what it is today.
जी जी। ये और ये साइंटिफिकली भी सच हो सकता है क्योंकि सी लेवल्स सब अलग थे।
बिल्कुल बिल्कुल, तो वन फिफ्टी बचा है, ट्वेंटी परसेंट।
जी।
बट जो मेन एरिया है और अमेजिंग चीज़ हमने देखी, और हम तो जाके अंदर देख के आए कि एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन Raavan की सेना जो है वो पाँच मिनट में क्रॉस कर जाती थी, और ज़मीन के अंदर होल्स बने हुए, टनल्स बने हुए, और हम एक या दो, दो टनल के हम अंदर गए जहाँ पे पाँच सात दस फीट आप नीचे जाते हो और वहाँ से पूरा आपका रास्ता बना हुआ है और वो दूसरे माउंटेन को कनेक्ट करता है। और हमारे गाइड ने कहा कि सर आप चलिए दो तीन सौ मीटर आगे आपको एक बहुत बड़ा लेक मिलेगा, पर हम जा नहीं पा रहे थे, हम थोड़ा डर भी गए और प्रॉपर गाइडेंस नहीं था, टॉर्च होनी चाहिए, रोप होना चाहिए ताकि ऐसा ना हो कि वहाँ कहीं गिर जाए, और अनऑथोराइज हम एक तरह से जा रहे हैं, तो हमने मना किया। पर वो गाइड जो है, कुछ लोग गए हैं और श्रीलंका में ये ऐसे बहुत सी जगहें हैं जहाँ ये होल्स बने हुए हैं जहाँ से आप एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन पाँच मिनट में पहुँच सकते हो।
ओके।
एंड फिर हम कुछ केव्स में गए। Sita was not in Ashok Vatika all the time. Raavan is उसको हर आठ दिन दस दिन में अलग अलग जगह लेके जाते थे वो।
ओके।
और हम एक केव में गए जहाँ से वो केव जो है दो किलोमीटर आगे जाके एक वाटरफॉल से कनेक्ट होता है। तो ऐसी बहुत सुंदर सुंदर जगहें हमने देखी।
जहाँ पे Raavan से रिलेटेड बहुत कहानियाँ और बड़े क्लियर इंडिकेशंस मिलते हैं कि ये जगह वही है जो Raavan की टेरिटरी थी।
मॉडर्न डे में अशोक वाटिका है कहाँ?
ये साउथ ऑफ श्रीलंका में है और श्रीलंका में तो पूरी आपकी 10-12 दिन का एक रामायण ट्रेल है। बड़ा सरप्राइजिंग है कि इंडियन गवर्नमेंट आज इसे पॉपुलराइज कर रही है। श्रीलंका में तो आप जाइए तो टूरिज्म डिपार्टमेंट आपको ये 8-10 दिन की पूरी जर्नी पे लेके जाएगा, फ्रॉम ट्रिंकोमली और टी गार्डन से होते हुए you come right up to Colombo, जहाँ विभीषण का कोरोनेशन हुआ बाद में।
कोलंबो में ही।
कोलंबो से थोड़ा पास में है। और श्रीलंका जब बाद में जब Raavan की मृत्यु हो गई तो विभीषण जो है वहाँ के किंग बने।
लोग कहते हैं कि वो एक चिरंजीवी है ना विभीषण, मतलब वो शायद
विभीषण, करेक्ट। आप नर्मदा की परिक्रमा करो तो सात चिरंजीवियों में एक विभीषण भी आपको मिलते हैं वहाँ।
ओके श्रीलंका के लोकल्स मानते हैं कि यही Raavan की लंका थी।
बिल्कुल
ओके वो रामायण को मानते हैं,
रामायण को मानते हैं। लोगों की गलतफहमी, हमने जाके श्रीलंका में बहुत मंदिरों में बहुत लोगों से मिले कि हम Raavan को पूजते हैं, ये बात गलत है, Ram को ही पूजते हैं। फ़र्क शायद इतना है कि वो Raavan को कंप्लीटली नेगेटिव नहीं मानते,
ग्रे कैरेक्टर मानते हैं।
ग्रे से ज़्यादा वो कहते हैं कि बहुत पढ़ा लिखा, बहुत वाइज, बहुत स्कॉलर, जिसने एक गलती की जिसके कारण उसे Ram के हाथों मरना पड़ा।
आनंद नीलकंठन सर आए थे इस पॉडकास्ट पे, उन्होंने कहा कि जो साउथ इंडिया में Raavan के टेम्पल्स हैं, मंदिर बने हुए हैं, आ, जैसे हम सरस्वती की पूजा करते हैं नॉलेज के लिए और विद्या के लिए, उसी तरह कुछ लोग Raavan की पूजा करते हैं नॉलेज के लिए, विद्या के लिए, क्योंकि वो नॉलेज के देवता भी माने जाते हैं।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, मैं वही कह रहा हूँ। तो वहाँ उनको एक रिस्पेक्ट है,
ओके
बट समबडी जो बहुत बहुत पढ़ा लिखा, बहुत वाइज इंसान, एक गलती की और उसके कारण सारा खत्म हो गया, तो वो इस तरह से मानते हैं। इंडिया में जैसे हम Raavan दहन वो जो करते हैं, वो श्रीलंका में उस तरह का नहीं है कि हमने Raavan को पूरा, हमने Raavan को पूरा नेगेटिव बना दिया। और अब वो व्हाट्सएप पे गाने चले कि दस आपके इविल्स हैं, वो दस अवतार, उनको आप डिस्ट्रॉय करो। तो श्रीलंका में उस तरह से नहीं मानते लोग कि Raavan इस तरह का नेगेटिव कैरेक्टर है, highly respected, but definitely Ram is the god and Ram को ही, Ram की ही पूजा होती है, Raavan की पूजा नहीं करते लोग।
श्रीलंका में ट्रैवल करने के बाद आप में कुछ बदला?
As a writer, as a researcher, as a person?
एक तो ज्योग्राफिकली और जो ब्यूटी है श्रीलंका में वो बहुत सुंदर है। बहुत, आप टी गार्डन से जा रहे हो, आप माउंटेन्स में जा रहे हो, आप जो सी साइड, तो आपको जो देखने मिलता है वो, वो एक आपका ट्रैवल अनुभव भी बहुत सुंदर है।
बहुत वार्म लोग होते हैं।
बहुत वार्म है टूरिज्म वहाँ पे। वही मुझे लगा कि बड़ा दुख होता है कि इंडिया में जो Ram की जो पूरी यात्रा है वो जिस तरह से प्रमोट नहीं की, श्रीलंकन टूरिज्म में आप वेबसाइट पे जाइए तो आपको दस दिन के बारह दिन के आपको पैकेजेस मिलते हैं सिर्फ श्रीलंका से, Ram के टूरिज्म से जुड़े हुए, रामायण से जुड़े हुए।
हम्म।
और बहुत हॉस्पिटेबल कंट्री है, जिस तरह से आपको वेलकम किया जाता है, जो क्लीनलीनेस है वहाँ पे, जो डिसिप्लिन लोग फॉलो करते हैं ट्रैफिक के बारे, हर चीज़ में आपको वो इंडिया से बहुत अलग है। वो जेन्युइनली आपको फील होता है कि आप फॉरेन कंट्री में हो, दिखने में हमारे जैसे लोग हैं, बट उनका तरीका एयरपोर्ट से लेके हर जगह पे आपका वेलकम जो होता है, और टूरिज़्म के हिसाब से तो श्रीलंका आपको पक्का जाना चाहिए, just to experience not just Ramayana trail but Sri Lanka itself.
हम्म। आपके पूरे ट्रैवल्स में से सबसे ज़्यादा स्पेशल मोमेंट क्या थी आपके लिए?
जैसे मैंने बताया कि भक्ति का जो एलिमेंट, जो श्रद्धा का जो एलिमेंट जो सब जगह देखने मिलता है, जैसे एक आ, मैंने बताया कि एक आईआईएम का ग्रेजुएट है पर अभी वो प्रीस्ट बना हुआ है किष्किंधा में, या चित्रकूट में वो चालीस पचास साल से कंटिन्यूस मानस का पाठ हो रहा है। ये आपको बहुत अचंभित करता है और उससे एक भक्ति का जो भाव आता है। मैंने तो कहानियाँ नहीं सुनाई, जैसे चित्रकूट में जो कहानियाँ हैं, आप जब वो अलकनंदा उसे कहते हैं, जो नदी के किनारे आप जब वो आरती देखते हो शाम को, वो अनुभव इतना सुंदर है। वहाँ की जो एक छोटी सी कहानी बताता हूँ चित्रकूट की, कि वो इंद्र के पुत्र थे जिन्होंने Sita को देखा, Sita माँ को नहाते हुए, और वो बड़े, Sita इज सो ब्यूटीफुल, वो बहुत एनामर्ड हो गए।
Sure.
उन्होंने जाके उनको छूना है पर छू नहीं सकते ऐसे, तो कौवा बन के चले गए। अब यहाँ पे देखिए वाल्मीकि रामायण और तुलसीदास कैसे सेम इवेंट को अलग से डिस्क्राइब करते हैं। Valmiki is storyteller, तो बता रहे हैं कि उसने जाके उनकी ब्रेस्ट को छुआ। तुलसीदास हैं, वो Sita मैया है, आई कांट शो कि उन्होंने, तो कहते हैं उसने उनके पैर को चोंच मारी, वो छूना चाहते हैं वो। अब लक्ष्मण ने देख लिया और उन्होंने एरो रिलीज कर दिया। अब वो जाके एरो उसको फॉलो कर रहा है और वो विष्णु के चरणों में, मुझे बताइए, तो बताया कि देखो एरो तो निकल गया, तो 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 आपको तो एक जगह वहाँ पे केव है जहाँ पे ये उल्टे लटके हुए हैं, और जो भी अंदर जाएगा उनके सारे सिंस आपको एब्जॉर्ब करने हैं।
एज इन आप पर श्राप लग जाएगा।
श्राप लग गया, नहीं उसको श्राप लग गया,
ओके, आपके श्राप वो ले लेता है।
वो ले रहा है, वो आपके सिंस वो ले रहा है। तो ये उसको श्राप मिल गया, लक्ष्मण ने दिया कि आपको यहाँ पे लटका रहना पड़ेगा।
Vikrant Pande सर, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके एंड आई होप कि आपको भी मज़ा आया हो आपके एक्सपीरियंसेस और नॉलेज शेयर करके हमारी ऑडियंस के साथ।
बिल्कुल, मैं तो चाह रहा था कि बहुत कहानियाँ सुनाऊं, पर मैं ये भी चाहता हूँ कि लोग खुद उन जगहों पर जाएं और खुद अनुभव करें, तब और भी मज़ा आएगा।
हम्म, डेफिनेटली सर, होपफुली हमारी टीम भी वहाँ जाकर व्लॉग्स बनाएगी, तो I am looking forward to it.
बिल्कुल।
Thank you sir, बहुत कुछ सीखने को मिला आपसे। और uh, यही पॉडकास्ट का चार्म होता है कि uh, जो चीज़ें आपने एक्सपीरियंस की है वो उन एक्सपीरियंसेस के ट्रेलर्स हमें मिल जाते हैं एज पॉडकास्ट लिसनर्स.
बिल्कुल, बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
सो thank you sir. तो दोस्तों, ये था आज का Diwali special episode. Once again happy Diwali. जितना हो सके इस एपिसोड को शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और अगर हो सके तो उन्हें कहिए अपने फैमिली के साथ इस एपिसोड को देखने के लिए। This was a family special, Ramayan special of TRS Hindi. ऐसे ही बहुत सारे एपिसोड्स आते रहेंगे आपके लिए। Thanks for all the support, lots of love.